पेगंबर मुहम्मद के खिलाब विवादि टिपणी के मामले को लेकर विवाद खमता नज़र नहीं आ रहा शुक्रवार को जुमे की नमाज के बाद देश के कई शहरों में नुपुल शर्मा के खिलाब जम कर विरोध हुआ इस दोरान भीड को कंट्रोल करने के लिए पुलिस को भारी मुशक्कत भी करनी पड़ी दिली के जामा मस्जिद से लेकर कॉलकता और यूपी के कई शहरों में नुपुल शर्मा और नवीन जिंदल के खिलाब जम कर विरोध प्रदेशन हुआ यूपी की राजधानी लखनो के अलावा देवबंद प्रियाग राज और सहारन पूर में नुपुल की गिरफतारी को लेकर जम कर हंगामा हुआ देवबंद में पुलिस ने प्रदेशन कारियों को हिरासत में भी लिया जामा मस्जद में प्रदेशन कारियों ने नुपुल शर्मा और नवीन जिंदल पर कारिवाई की मांगी साथी लोगों ने जम कर नारेवाजी भीखी आला कि पुलिस का कहना है कि अब इस्तिती काबू में है जौमा मस्जद के शाही इमाम का कहना है कि उन्हें इस विरोध प्रदर्शन के बारे में कुछ पता नहीं था और नाही मस्जद की ओर से कोई विरोध प्रदर्शन बुलाया गया था वहीं जुमे की नमाज के बाद यूपी के लखनो, प्रियागराज, सहारनपुर और देवबंद में नुपुल शर्मा के खिलाफ बिरोध प्रदर्शन हुआ इस दोरान जमका नारे बाजी भी हुई देवबंद में पुलिस ने कुछ लोगों को हिरासब में भी ले लिया पुलिस को लोगों को नियंतित करने के लिए भारी मशक्कत करनी पड़ी पुरादाबाद के मुगला पुराच्वेत्र में जुमे के नमाज के बाद अचानक कुछ लोगों ने चौराहे परा कर प्रदर्शुन किया आपको बता दे कि बीजेपी से निलंबित प्रवक्ता नुपुर शर्मा ने एक टीवी डिबेट में पैगंबर मुहम्मद पर विवाद टिपनी की थी इसके बाद विवाद काफी बढ़ गया था यहां तक की अरब देशों ने भी नुपुर शर्मा की टिपनी की निंदा की थी इसके बाद बीजेपी ने नुपुर शर्मा को पार्टी से निलंबित कर दिया विवाद बंडे के बाद नुपुल शर्मा ने भी माफी मांगी थी और अपना बयान वापस किया था उधर नुपुल शर्मा के मामले को देखते हुए दिल्ली पुलिस तक्त हो गई और दिल्ली पुलिस ने हाली में भड़काउ टिप्पनी करने के मामले में नुपुल शर्मा असुदीन ओबिसी समेट 32 लोकों के खिलाब केस धर्ज किया था